Hello and welcome to everyone. So today we are going to discuss the daily news discussion from 8th to 10th May. ठीक है, तो थोड़ा सा कैमरे के अंदर इशू आ गया था, इसलिए आज हम ऐसे ही वीडियो रिकॉर्ड करेंगे। ठीक है, तो पहले देखते हैं कि कौन-कौन से करंट अफेयर के अंदर जो इम्पोर्टेंट टॉपिक हैं। Environment के अंदर Methane Emission के बारे में पढ़ेंगे, science and tech, Tiangong Space Station अभी रिसेंटली न्यूज़ के अंदर था, डेब्रीज का issue, then Black Fungus again very important topic, Lumpy skin disease, economy के अंदर Social Stock Exchange, Polity, Resident Welfare Association, FCRA and Hakki Pikki Tribe, इसके बारे में देखें क्या है। ठीक है, तो पहले द हिंदू को ट्रेस करते हैं। पेज नंबर वन के ऊपर कुछ खास था नहीं, पॉलिटिकल और जो कोविड से रिलेटेड बहुत सारी इन्फॉर्मेशन थी जो हमारे लिए हमने काफ़ी हद तक कर ली है। ठीक है जी, care facility build up but face hurdle. ठीक है जी, ये है अपना, यहाँ पे देखो रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन के बारे में है कि उन्होंने ये, ये देखो यहाँ पे पिक्चर देखो, उन्होंने बहुत ज़्यादा एफर्ट किया है कि कोविड के अंदर, जैसे आपको, आपको पता है हॉस्पिटल के अंदर बहुत सारी जो इश्यूज़ आ रहे हैं ना कि ऑक्सीजन नहीं मिल रही, बेड नहीं मिल रही, तो उन्होंने लोकल किया है, लेकिन यहाँ पे इनको ऑक्सीजन का बहुत ज़्यादा इशू आ रहा है, उसके बारे में ये आर्टिकल है। ठीक है जी, तो रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन के बारे में हम पढ़ेंगे। तो जैसे UPSC के अंदर भी आपसे क्वेश्चन आते हैं ना, जहाँ पे एक तो एफर्ट करती है गवर्नमेंट, दूसरा एफर्ट करती है एनजीओ, तो एनजीओ के बारे में आज थोड़ा सा देखेंगे, एंड रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन, तो ये दूसरी जो ऑर्गेनाइजेशन है ये भी बहुत सारा गवर्नमेंट का काम करती है, है ना। तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो, हो जाता है। अगर आपको मेंस के अंदर पेपर टू के अंदर आप देखोगे तो वहाँ पे एनजीओ का टॉपिक भी है। ठीक है जी, तो आपको सोसाइटी का क्या रोल है जो डेमोक्रेसी के अंदर, गवर्नमेंट के अंदर, वहाँ पे ये टॉपिक आपने ये चीज़ें डिस्कस करनी है। आगे बढ़ते हैं, FCRA amendment crippling our work, तो ये एनजीओ के बारे में है। यहाँ पे अमेंडमेंट हुई थी ट्वेंटी ट्वेंटी के अंदर, तो उसने क्या किया उसके बारे में, एनजीओ के ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ा वो हम डिस्कस करेंगे। आगे चलते हैं, green panel laws Great Nicobar plan to advance, तो ये वाला टॉपिक है। इसको जैसे Environment इम्पैक्ट असेसमेंट, इसकी स्टडीज़ हैं, ये बहुत लेंथी टॉपिक है, तो इसको मैं कल कवर करूँगा, क्योंकि इसके अंदर आपने बेसिक के अंदर जब मैंने पूछा था क्या टॉपिक करूँ, तो किसी स्टूडेंट ने ई आई ए के बारे में बोला था, सर इसको डिटेल में समझा दो, तो इसको हम अभी करेंगे आने वाली क्लासेस के अंदर, क्योंकि ये वाला टॉपिक इंपॉर्टेंट है। ये मेंस के अंदर भी ई आई ए के ऊपर अभी रिसेंटली ये क्वेश्चन आया हुआ है। आगे देखते हैं Hakki Pikki Tribe, यहाँ पे भी ये एफर्ट है, है ना, कि भाई आपने कोविड के टाइम के ऊपर इन्होंने कैसे अपना आइसोलेशन किया है उसके बारे में, तो ये केस स्टडी भी है हमारी, और इसके बारे में ट्राइब के बारे में पढ़ेंगे जो प्री के लिए इंपॉर्टेंट है। China rocket debris fall in Indian Ocean, तो यहाँ पे डेब्रिज का एक इशू है हमारे लिए प्री का इंपॉर्टेंट, ठीक है, पेज नंबर थर्टीन के ऊपर। सेकंड जो चाइना का स्पेस स्टेशन है उसके बारे में, जो हमने इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन इसके बारे में ऑलरेडी हमने कवर कर लिया है, दो बार कवर किया है ना, तो यहाँ पे चाइना वाला देखेंगे, और रशिया ने भी ये बोला है कि हम अपना बनाएंगे, वो भी हमने कवर किया था, उसके बारे में देखेंगे।
तो पहले देखते हैं reduce human caused methane emission by 45% to avoid worst of climate change. ये यूएन ने बोला है। तो हमें ये पता है कि भाई हम जैसे हम क्लाइमेट चेंज के अंदर बात करते हैं तो क्लाइमेट चेंज के अंदर मेनली हम बात करते हैं सी ओ टू की, ठीक है जी, कि सी ओ टू इंक्रीज़ हो रही है, इसको कैसे डिक्रीज़ करना है, फॉरेस्ट एरिया इंक्रीज़ करो, आप फॉसिल फ्यूल्स की डिपेंडेंसी डिक्रीज़ करो, रीन्यूएबल रिसोर्सेज के ऊपर ज़्यादा डिपेंड हो, है ना, ये हम डिस्कस करते हैं। लेकिन अगर हम मीथेन के बारे में देखें तो मीथेन का जो ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल है वो इससे ज़्यादा है, मतलब वो हीट ज़्यादा करती है। लेकिन मीथेन की जो टोटल कॉन्सेंट्रेशन है, है ना, अगर मैं बोलूँ कि उसकी क्वांटिटी है जो वो एटमॉस्फेयर के अंदर वो कम है, इसलिए मीथेन के ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं आता। अगर आपने ये हमने ऑलरेडी वैसे किया हुआ है ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल, तो यहाँ पे ऑर्डर दिखा देता हूँ आपको। तो यहाँ पे देखो मीथेन यहाँ पे आ रही है और सी ओ टू यहाँ पे आ रही है। तो मीथेन का जो ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल है, मतलब अगर सेम क्वांटिटी की मैं मीथेन लूँ, ठीक है जी, और सी ओ टू, तो यहाँ पे जो ज़्यादा वार्मिंग है वो अपना मीथेन करेगी as compare to C O two. लेकिन मीथेन की जो कॉन्सेंट्रेशन एटमॉस्फेयर के अंदर बहुत कम है। तो हमें ये भी पता है कि दो तरह के, जैसे मान लो वेटलैंड है, वेटलैंड आपकी वेट एरिया होता है, ठीक है, कोई भी जैसे राइस है, पैडी फील्ड है ना, पैडी फील्ड के अंदर फ्लड इरीगेशन हम करते हैं, ठीक है जी। तो बायोगैस के अंदर भी ऐसे ही, तो यहाँ पे हमारे पास जब वेट रहती है तो एयर सॉइल के अंदर बहुत कम रहती है। तो यहाँ पे मेनली एनएरोबिक, एनएरोबिक डिग्रेडेशन होती है। एनारोबिक के अंदर आपको पता है ऑक्सीजन है नहीं, तो यहाँ पे मीथेन रिलीज़ होती है। अगर होगी तो वहाँ पे ऑक्सीजन की प्रेजेंस के अंदर सी ओ टू रिलीज़ होती है, ठीक है। इवन आपकी वेटलैंड है, है ना, बहुत सारी मैंग्रोव्स हैं, वो सारी मीथेन रिलीज़ करते हैं। लेकिन ये मीथेन जो है, है ना, रिलीज़ होती है, इसके ऊपर जो वर्ल्ड का फोकस इतना गया भी नहीं है। तो अभी जो सी ओ टू के बारे में बात कर रहे थे, उसके बाद उन्होंने बोला कि यार मीथेन जो है वो बहुत ज़्यादा उसका ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल है, इसके बारे में हमने बात करनी चाहिए। अगर आप ये देखो sulphur hexafluoride, nitrogen trifluoride, high hydrofluorocarbon, hydrofluorocarbon के बारे में हमने पढ़ा हुआ है कि ये अपना ग्रीन हाउस गैस बहुत ज़्यादा है। अभी जो हमने ये भी पढ़ा था डायरेक्टली ये ओजोन को डिप्लीट नहीं करती, लेकिन हाँ इनडायरेक्टली इसका इम्पैक्ट रहता है उसके ऊपर थोड़ा बहुत। क्लोरोफ्लोरोकार्बन भी है ना, परफ्लोरोकार्बन। तो यहाँ पे ये वाली जो गैसेज हैं इनकी क्वांटिटी बहुत कम है एटमॉस्फेयर के अंदर, मोस्टली ये मैन्युफैक्चर्ड रहती हैं, ठीक है जी। हम एसी वगैरह के अंदर यूज़ करते हैं, रेफ्रिजरेटर के अंदर यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे ये फोकस है हमारा जो इस चीज़ के ऊपर, ठीक है, मीथेन के ऊपर। तो इसीलिए आपको ध्यान रखना है, अगर आपको UPSC पूछे कि हाँ ठीक है जो कॉन्सेंट्रेशन है अगर वो बात करें तो वहाँ पे सी ओ टू और ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल का ध्यान रखना UPSC के अंदर एग्जाम के अंदर अगर इसके ऊपर क्वेश्चन आया हो। एक बार ऑलरेडी यूपी मीथेन के ऊपर UPSC के अंदर क्वेश्चन आ भी चुका है। तो की फाइंडिंग क्या बोली इसने, इसने बोला such a cut would prevent, अगर हम जो 45% मीथेन का कट करें इसका, है ना, एमिशन को, तो उससे बेनिफिट क्या होगा, 0.3 डिग्री सेल्सियस बाय 2045 इतना हमारा एटमॉस्फेयर का जो टेम्परेचर कम हो जाएगा। अब देखो ये भी इसके ऊपर अगर फोकस करें, है ना, उसके बाद इससे प्री मेच्योर डेथ भी कम होगी, ठीक है, अस्थमा रिलेटेड हॉस्पिटल जो एनुअली विजिट है लोगों की वो भी कम होगी, तो यहाँ पे हेल्थ इम्पैक्ट भी आ गया। CO two level have dropped during the corona virus. Corona virus के टाइम पे सी ओ टू लेवल ड्रॉप हुआ था क्योंकि बहुत ज़्यादा जैसे व्हीकल वगैरह एमिशन है, है ना, इंडस्ट्री के ऊपर ही बहुत कम इम्पैक्ट पड़ा था। लेकिन मीथेन का लेवल है जो, ठीक है जी, वो एक रिकॉर्ड लेवल के ऊपर पहुंच गया लास्ट साल के अंदर, ठीक है। It cause a methane extremely powerful green house gas है, ठीक है, responsible for thirty percent warming since pre industrial level time. तो थर्टी परसेंट वार्मिंग का ये कंट्रीब्यूशन है इसका। सोर्स क्या है, देखो तीन मेजर सोर्स होते हैं, फॉसिल फ्यूल से आता है हमें पता है, वेस्ट से आता है, देन एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर के सेक्टर की बात करें तो यहाँ पे लाइव स्टॉक एमिशन है ना, जैसे मैन्योर एंट्री जो फर्मेंटेशन होती है, हमने ये ऑलरेडी पढ़ा हुआ है कि जो जैसे काउ है, काउ के इंटेस्टाइन के अंदर भी बहुत ज़्यादा मीथेन रिलीज़ होती है, है ना, तो देन काउ डंग, उससे भी मीथेन रिलीज़ होती है, ये हमने पढ़ा हुआ है। राइस कल्टीवेशन ये भी मैंने बता दिया। तो अगर इसके एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर देखें तो जो लाइव स्टॉक एमिशन है यहाँ से अराउंड थर्टी टू परसेंट जो रफली मीथेन रिलीज़ होती है, राइस कल्टीवेशन से अराउंड एट परसेंट, ठीक है जी। तो यहाँ पे हमें प्री के लिए क्या याद रखना है, अगर आपको पूछा जाता है एग्रीकल्चर सेक्टर में, वहाँ पे याद रखना लाइव स्टॉक की ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूशन है as compare to rice cultivation, ठीक है जी। Then landfill and waste water made up of twenty percent, जो वेस्ट वाटर है उसके अंदर लैंडफिल वगैरह है ना, वेस्ट वाटर आपको पता है बहुत सारा जो ए, आप देखोगे बहुत, जैसे दिल्ली के अंदर है, दिल्ली बाईपास के पास भी बहुत ज़्यादा रहता है ना वेस्ट इकट्ठा रहता है, पाइलअप रहता है, वहाँ पे भी जो धीरे धीरे मीथेन रिलीज़ होती है क्योंकि इतनी ऑक्सीजन तो है नहीं, तो जब मीथेन रिलीज़ होती है वहाँ पे फायर के भी चांसेस बहुत रहते हैं, तो वो हमने इशू बहुत देखे हुए हैं। ऑयल एंड गैस एक्सट्रैक्शन के अंदर बात करें तो ट्वेंटी थ्री परसेंट जो है वो फॉसिल फ्यूल सेक्टर से आती है, कोल जो है उसकी काउंट ट्वेल्व परसेंट है। तो यहाँ पे आपने ध्यान रखना है कि जो फॉसिल फ्यूल है उसके अंदर ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूशन है as compare to coal mining, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं, एफर्ट के एफर्ट क्या क्या चाहिए। देखो मैंने आपको जब ब्रेक्सिट के बारे में उससे पहले ही हमने बात की है कि यूरोप एक ऐसी कंट्री है जो मैक्सिमम एफर्ट करती है क्लाइमेट चेंज के लिए, ठीक है जी। तो यूरोपियन कमीशन ने अडॉप्ट किया है यूरोपियन यूनियन मीथेन स्ट्रेटजी ट्वेंटी ट्वेंटी अक्टूबर के अंदर, ठीक है जी। पहली बात, इंडिया इंडिया अगर मान लो वेस्ट, जैसे वेस्ट है हमारे पास बहुत सारा वेस्ट की सेग्रीगेशन नहीं है, हमने वेस्ट को के लिए भी इंसिनरेशन भी पढ़ लिया, पायरोलाइसिस भी पढ़ लिया है ना, ये डिफरेंट टेक्निक्स, गैसिफिकेशन भी पढ़ा, डिफरेंट टेक्निक हैं जो वेस्ट को हम किसी न किसी से उसकी क्वांटिटी रिड्यूस करें और वहाँ से अगर हो सके तो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करें। तो इंडिया का ग्रेटेस्ट पोटेंशियल है, अगर मान लो इंडिया वेस्ट सेक्टर के ऊपर फोकस करे तो यहाँ पे बहुत, जैसे दिल्ली वाला भी है ना केस है, अभी आपको बताया।
तो इंडिया यहाँ पे बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है, तो इससे हम मीथेन का एमिशन कम कर सकते हैं, ठीक है जी। दूसरा चाइना, चाइना का बेस्ट है कोल प्रोडक्शन के अंदर, live stock. Africa live stock के अंदर अगर वहाँ पे फोकस करें तो वहाँ पे उसका जो मीथेन है वो कम होने के चांसेस है, ठीक है जी। The waste sector could cut its methane emission by improving disposal of waste, है ना। तो जैसे अपना दिल्ली के अंदर है, पाइल अप करते जाते हैं हम, ठीक है जी। जो पाइल अप जब होता है वहाँ पे बहुत ज़्यादा मीथेन रिलीज़ होती है, हमें पता है। तो उसको अगर हम एफिशिएंटली और है ना सस्टेनेबली हैंडल करें, पहले तो उसकी क्वांटिटी डिक्रीज़ करें, उसके बाद उसको लैंडफिल के अंदर अच्छे से कवर करें, और ऐसा अगर करोगे तो थोड़ा मीथेन के चांसेस हैं कि मीथेन रिलीज़ कम होगी। तीन बिहेवियरल चेंजेस के बारे में बात की गई है। Reducing food waste, food waste जितना आपका ज़्यादा होगा उतना वो ब्रेक डाउन होगा, मीथेन रिलीज़ होगी। इंप्रूविंग लाइव स्टॉक मैनेजमेंट, है ना, यहाँ से भी जो भी काउ डंग वगैरह है उसके अगर मैनेजमेंट प्रॉपर करें तो यहाँ पे भी हम मीथेन का जो नंबर है वो कम कर सकते हैं। हेल्दी डाइट्स जैसे वेजिटेरियन और with low meat and dairy content, तो ठीक है, जितना डेयरी कंटेंट आपका पोल्ट्री है वहाँ से भी मीथेन रिलीज़ होती है, तो जितना आपकी डिपेंडेंसी जो है वो आपकी जो मीट के ऊपर कम होगी, है ना, उतना जैसे बीफ भी है तो उतना ही क्या होगा, उतना आपका मीथेन भी रिलीज़ कम होगा। क्यों? क्योंकि हम उसमें पोल्ट्री सेक्टर उतना ज़्यादा ग्रो नहीं करेगा, आपका बीफ इंडस्ट्री उतना ज़्यादा ग्रो नहीं करेगी, तो वहाँ पे जो मीथेन के रिलीज़ हैं चांसेस कम हो सकते हैं। तो ये है हमारी इसके अंदर जो भी इंफॉर्मेशन। ग्लोबल मीथेन बजट की बात करें 2008 से 2017 तक, तो यहाँ पे देखो ये रिलीज़ हो रहा है एग्रीकल्चर वेस्ट, तो ये जितना वाइडर है उतना ज़्यादा रिलीज़ होता है, पहली बात। फॉसिल फ्यूल से थोड़ा कम है, ठीक है जी। उसके बाद बायोमास, बायोफ्यूल बर्निंग और कम है, ठीक है जी। तो अगर हम देखें नेचुरल, नेचुरल के अंदर वेटलैंड, ठीक है जी, रिलीज़ बहुत ज़्यादा करती है। अदर नेचुरल एमिशन है ना, तो जैसे ओशियन है तो ये वाइल्ड एनिमल्स हैं, ये कम रिलीज़ करते हैं। तो अगर सिंक भी तो होता है, सिंक होता है, जैसे केमिकल रिएक्शन एटमॉस्फेयर के अंदर हुई तो बहुत सारी मीथेन है वो एक दूसरी फॉर्म के अंदर चेंज होती है और उसमें बाद में अर्थ के अंदर अब्जॉर्ब होती है, ठीक है जी। जैसे आपको UPSC के अंदर एक क्वेश्चन भी आया था इसके ऊपर कि मीथेन है कुछ सालों बाद वो CO2 के अंदर कन्वर्ट हो जाती है। तो यहाँ पे चेंजेस रहती हैं, जैसे आपका जो अगर एटमॉस्फेयर के अंदर बिजली चमकती है वहाँ पे उसके थ्रू भी बहुत ज़्यादा ब्रेकडाउन होती है। आपकी जो नाइट्रोजन फिक्सेशन है वो एटमॉस्फेयर ऐसे भी करता है वहाँ पे, ठीक है जी। तो वो भी उसके अंदर भी एंगल आता है आपका कि क्या आपकी जो एटमॉस्फेयर के अंदर जो फिजिकल एक्टिविटी है, जो भी एटमॉस्फेयर की एक्टिविटी है उससे अगर नाइट्रोजन फिक्स होती है डेफिनेटली होती है, ये आपने याद रखना है। ये अभी क्वेश्चन आया नहीं UPSC के अंदर, ठीक है। सॉइल के अंदर भी ये अब्जॉर्ब होती है। तो यहाँ पे हमारा जो बजट है, ठीक है, अगर हम देखेंगे तो 576 रिलीज़ कर रहे हैं, 556 हम सिंक कर रहे हैं, तो नेट जो हमारा एटमॉस्फेयर के अंदर कंट्रीब्यूशन इसकी है। तो अगर आपको सस्टेनेबल करना है तो दोनों को बैलेंस करना होगा। तो अगर 576 रिलीज़ हो रही है तो 576 यहाँ पे अब्जॉर्ब होनी चाहिए, ठीक है जी। अगर लेवल डिक्रीज़ करना है तो अब्जॉर्प्शन जारी होनी चाहिए, तो रिलीज़ कम, कम होना चाहिए, अल्टीमेटली वो हो जाएगी। ठीक है जी। China rocket debris fall in Indian Ocean, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देखो रॉकेट डेब्रिस के बारे में हमने पहले पढ़ा था, हमने जब मिशन शक्ति रिलीज़ किया है ना, वहाँ पे भी डेब्रिस क्रिएट हुई। डेब्रिस बेसिकली होती क्या है, डेब्रिस के बारे में बात करते हैं पहले। स्पेस डेब्रिस, देखो स्पेस डेब्रिस के अंदर जैसे मान लो आपने सैटेलाइट कोई लॉन्च किया, वहाँ पे कुछ उसका वो डिफंक्ट हो गया, उसका कोई ए, मतलब वो डेड हो गया वहाँ पे। उसके बाद वो छोटे छोटे पार्ट के अंदर कई बार बदल जाता है। कैसे बदल जाता है? कई बार छोटे, जैसे मान लो कोई आपने रॉकेट छोड़ा है या कोई सैटेलाइट है, उसका कुछ पेंट उतर गया या थोड़ी बहुत उसके पार्टिकल है ना ब्रेक डाउन हो गए, वो एटमॉस्फेयर के अंदर घूम रहे हैं। अब इनकी स्पीड इतनी होती है कि बुलेट की तरह बहुत तेज़ होती है। अब आपने जैसे इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की हम एग्जांपल ले लेते हैं, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की बात करें तो उसने भी बोला था कि भाई अब उसको एक अलग से कवरिंग से कवर किया गया है, क्योंकि जो स्पेस डेब्रिज है ये बुलेट की रफ्तार से चलती है, अगर इसके बीच में लगती है तो वहाँ से पूरा वो डेड हो जाएगा। कोई भी सैटेलाइट डिफंक्ट हो सकता है किसी का भी, अगर ये स्पेस डेब्रिज उससे टकराती है। ठीक है जी, तो ये स्पेस डेब्री। अगर हम बात करें कि इसकी डेफिनेशन की, तो नासा की वेबसाइट क्या डेफिनेशन बोलती है, वो बोलती है दो तरह की है, एक नेचुरल स्पेस डेब्रिस हैं जैसे कॉमेट्स हैं, है ना, एस्टेरॉयडल है, एस्टेरॉयडल मटीरियल, मीटोराइड, ये सारे अपने स्पेस डेब्रिस के अंदर आते हैं according to NASA. Artificial space debris, non functional man made object, याद रखना ये ऐसा नहीं कि आपको कोई फंक्शनल सैटेलाइट है तो UPSC ने एग्जाम में दिया तो वहाँ पे आप बोलो ये स्पेस डेब्रिस है। ठीक है, यूजुअली जो अर्थ के अराउंड ऑर्बिट करते हैं। Where does artificial space debris come from, कहाँ से आती हैं ये? पहले तो सैटेलाइट है जो एंड ऑफ लाइफ रीच कर जाता है, ये ध्यान रखना। जो नॉर्मल फंक्शन कर रहा है उसको हम डेब्रिस नहीं काउंट करते, लेकिन जब उसकी लाइफ एंड हो जाती है उसके बाद वो डेब्रिस के अंदर काउंट कर सकते हैं। Satellite spacecraft that have failed, जो आपने लॉन्च किए हैं ना, बहुत ही जल्दी वो फेल हो गए, वो वर्किंग नहीं है, वो हो गए। Rocket stages that have launched into space, तो जैसे रॉकेट की स्टेजेस है, रॉकेट आपका घूम रहा है स्पेस के अंदर, है ना, तो वो। उसके बाद अपना सॉलिड प्रोपेलेंट, जो सॉलिड प्रोपेलेंट हम स्टेज वन के अंदर मेनली यूज़ करते हैं, ठीक है, उसका। देन स्पेस एक्टिविटी जैसे ह्यूमन वेस्ट है, ये भी उसके अंदर आएगा। तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन बनता है, UPSC आपको चार ऑप्शन दे देगी कि भाई यहाँ से इनमें से कौन सी स्पेस डेब्रिस के अंदर काउंट होता है, ठीक है। डिटोरिएशन फ्रेगमेंट, पीलिंग पेंट, अगर कोई मान लो आपका कोई सैटेलाइट वगैरह आपने लॉन्च किया है, उसका भी कोई पेंट वगैरह उतर रहा है, वो एटमॉस्फेयर के अंदर घूमता है, है ना, तो वो भी इसके अंदर आएगा। फ्रेगमेंट्स फ्रॉम एक्सप्लोडिंग बैटरीज, है ना, फ्यूल टैंक, ठीक है जी, नॉट टोटली एम्प्टी जो होते हैं फ्यूल टैंक, तो वो भी रिलीज़ होते हैं एटमॉस्फेयर के अंदर, वहाँ पे भी वो ऑर्बिट के अंदर घूमते रहते हैं, वो सारे इसके अंदर आ जाते हैं। Fragment from collision both accidental और डेलिबरेट। डेलिबरेट के अंदर क्या आता है कि मान लो जैसे आपका एक ऑर्बिट के अंदर सैटेलाइट घूम रहा है, दूसरी कंट्री सोचती है कि यार इसका सैटेलाइट डिफंक्ट कर दे। जैसे हमने मिशन शक्ति किया, मिशन शक्ति के अंदर हमने मिसाइल से काइनेटिक एनर्जी के टेक्निक से एक सैटेलाइट को उड़ा दिया, है ना। अब दूसरा सैटेलाइट घूम रहा है, अगर मैं इस टेक्नोलॉजी को नहीं सोचो नहीं यूज़ करूँ तो दूसरा सैटेलाइट घूम रहा है किसी और कंट्री का, ठीक है जी, वो यहाँ से मान लो इस ऑर्बिट के अंदर भी आ सकता है या पहले से इस ऑर्बिट के अंदर भी हो सकता है, ठीक है जी। करना क्या होता है, बस स्पीड ज़्यादा कम करनी होती है, वो ऑर्बिट चेंज हो जाता है सैटेलाइट का। यहाँ पे वो जाके इस सैटेलाइट को डिफंक्ट कर देगा। यहाँ पे इसके अंदर रोबोटिक आर्म्स होती हैं, रोबोटिक आर्म्स वहाँ पे उसके अंदर कुछ ना कुछ ऐसा करेंगे कि वो सैटेलाइट काम नहीं कर पाएगा, ठीक है, उसको बोलते हैं डेलिब्रेशनली, ठीक है जी। उसको कोलिजन भी करवा सकते हो आप डेड करने के लिए उसको, ऐसे अब दूसरी कंट्री को इतनी जल्दी पता भी नहीं चलेगा हुआ क्या, ठीक है। तो अगर इस टेक्निक को देखें तो ये टेक्निक आपकी जो काइनेटिक एनर्जी वाली जो टेक्निक हमने मिशन शक्ति से सीधा भेजा, अब इसके बारे में तो सारी कंट्री को पता चल गया, ये इससे बहुत ज़्यादा अच्छी टेक्निक है, ठीक है जी। को ऑर्बिटिंग या डी ऑर्बिटिंग या बहुत सारी टेक्निक्स आती हैं इसके अंदर। तो अब इन डेब्रिस का हमने देख लिया कि डेब्रिस स्पेस के अंदर रहती हैं, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा इसका हार्म भी है, वो मैंने आपको बता दिया। तो इनको रिमूव करना है, तो रिमूव कैसे करें, तो ये एक प्रोग्राम स्टार्ट किया रिमूव डेब्रिस मिशन, ठीक है जी। ये सरी स्पेस स्टेशन सेंटर यूके, तो यहाँ पे मेनली यूके है, यूरोपियन कमीशन भी है इसके साथ। तो यहाँ पे इन्होंने ये प्रोग्राम स्टार्ट किया। अब ये प्रोग्राम के अंदर है क्या, ठीक है, रिमूव डेब्रिस सैटेलाइट, ये first satellite to remove space debris था, ठीक है। ऐसे होगा ये, मतलब नेट की तरह होता है, तो बहुत सारी डेब्रिज को कैप्चर करता है। अप्रैल 2018 के अंदर अर्थ से इन्होंने स्टार्ट किया, उसके बाद इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पहुंचा है जून के अंदर, और इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन तो हमने ऑलरेडी पढ़ दिया, लो अर्थ ऑर्बिट है, US, Russia, Japan, then Europe and then this Canada, है ना, इन्होंने ये रिलीज़ किया। तो अब ये ऊपर ऑर्बिट के अंदर चला जाएगा। इसका टारगेट क्या था, दो क्यूब सेट आर्टिफिशियल सैटेलाइट, जिसको डेब्री सेट बोलते हैं, ठीक है जी, उनको रिलीज़, जो मेथड है इसका, रिलीज़ करना, कैप्चर या डी ऑर्बिट। तो अगर आप मान लो जैसे कोई ऑर्बिट है, डेब्रीज है, इस ऑर्बिट के अंदर घूम रही है, ठीक है जी, अगर आपने डी ऑर्बिट कर दिया, वो नीचे अर्थ की तरफ आएगी, अर्थ के एटमॉस्फेयर के अंदर आएगी, एटमॉस्फेयर क्या करेगा, उसको बर्न आउट कर देगा, है ना। क्यों बर्न आउट कर देगा, क्योंकि यहाँ पे फ्रिक्शन लगता है और हीट बहुत ज़्यादा जनरेट हो जाती है, ठीक है जी, तो इसलिए बर्न आउट हो जाता है। तो ये हो गया। उसके बाद क्या इंडिया ने भी कुछ किया है? बिल्कुल किया है। प्रोजेक्ट नेत्रा इसरो ने, ये अर्ली वार्निंग सिस्टम है। मान लो स्पेस के अंदर डेब्रीज है, उसको डिटेक्ट करने के लिए हमारा ये अर्ली वार्निंग सिस्टम है। यहाँ पे इंडिया की ये ओन कैपेबिलिटी है स्पेस के अंदर, स्पेस सिचुएशनल अवेयरनेस, ठीक है जी। जैसे पहले ये काम करेगा लो अर्थ ऑर्बिट के अंदर, ठीक है जी, वहाँ पे जो भी स्पेस क्राफ्ट हैं उनके बारे में जो भी डेब्रीज हैं उनको रिमूव करने की बात करेगा, मतलब इन्फॉर्मेशन देगा हमें। उसके बाद इवेंचुअली ये कैप्चर करेगा जो जियो स्टेशनरी ऑर्बिट है थर्टी सिक्स थाउजेंड किलोमीटर के अंदर, वहाँ पे कम्युनिकेशन सैटेलाइट के लिए, ठीक है जी, ओके। तो उसके बाद अब इसके अंदर है क्या, ये मल्टी ऑब्जेक्ट ट्रैकिंग रडार है, तो रडार सिस्टम है जिसे हमने किया है। तो यहाँ पे सीधा आपको मोटर भी आ सकता है UPSC के क्वेश्चन के अपना क्वेश्चन में, ठीक है जी। तो ये इसके अंदर उनके बाद टेलीस्कोप लगाई है हमने, पॉनमोडी जो केरला के अंदर है, माउंट आबू है ना, वहाँ पे हमने ये सारा सिस्टम सेटअप करके यहाँ पे इनको डिटेक्ट करने की जो प्लान है वो हमारा है। और क्या है, एक और टर्म होती है कैसलर सिंड्रोम। कैसलर सिंड्रोम क्या होता है, मान लो एक डेब्रिस है, वो दूसरी डेब्रिस से कोलिजन करती है और ये ब्रेक डाउन हो जाती है फर्दर, है ना, छोटी छोटी डेब्रीज के अंदर, ठीक है जी। तो अल्टीमेटली इसका मतलब क्या है कि जो आपकी डेब्रीज है वो फर्दर डेब्रीज जनरेट कर रही है, ठीक है। Collision between object that could cause a cascade where each collision generate space debris. तो हर कोलिजन आपका और डेब्रीज जनरेट कर रहा है। अब ये वाला ये और किसी से कोलिजन करेगा, फिर और डेब्रीज जनरेट होंगी, ठीक है जी। तो इसको बोलते हैं हम स्पेस डेब्रीज के अंदर। तो यहाँ पे चलो हमें डेब्रीज वाला सारा समझ आ गया। अब आपको चाइना वाला केस समझ आएगा ईजिली, ठीक है जी। चाइना क्या बोल रहा है, अब चाइना ने रॉकेट के अंदर जो रिलीज़ किया था रॉकेट, वो आपका डेब्रीज क्रिएट किए नासा ने। नासा डेफिनेटली चाइना ने कुछ गलती होती है तो नासा उसको क्रिटिसाइज़ करेगा करेगा। Debris from last stage China's Long March जो रॉकेट है इसका, ठीक है, जो स्पेस स्टेशन के लिए, वो अभी रिसेंटली वाटर के अंदर इंडियन ओशन के अंदर गिरा है, मालदीव्स के अंदर। तो यूएसए बोलता है, जो नासा बोलता है कि भाई आप ये शुक्र करो वाटर के अंदर गिर गया, अगर लैंड के ऊपर गिरता तो बहुत ज़्यादा जो नुकसान होता। तो वो उसने बोला कि चाइना ने जो मिनिमम रिस्पॉन्सिबल स्टैंडर्ड्स हैं, है ना, कि हमने जो लाइफ है पीपल की उसके ध्यान में रखते हुए ये सारा काम करना है, उसको वायलेट किया है। चाइना ने बोला नहीं ऐसा कुछ नहीं है। चाइना बोला डेब्रीज जो है वो जो री एंट्री जो एटमॉस्फेयर के अंदर हुई उसके अंदर ही मैक्सिमम बर्न हो गई है, इसलिए डेब्रीज का कोई केस नहीं है। तो डेब्रीज हमने समझ लिया क्या है। अब चाइना का देख लेते हैं, Tiangong Space Station क्या है। लॉन्ग मार्च फाइव बी रॉकेट है पहली बात। तो अगर आपको सीधे क्वेश्चन आता है लॉन्ग मार्च क्या है, ये रॉकेट है, ठीक है, जो कैरिंग कर रहा है तियाने। अगर आप देखोगे ये वाला टी शेप है इसका स्पेस स्टेशन, तो यहाँ पे साइंस लैब है इधर, ठीक है, ये है तियाने, ठीक है, कोर मॉड्यूल है जो मेन लिविंग एरिया है। तो अलग अलग एरिया होते हैं, जैसे घर होता है हमारा, वैसे ही आपका स्पेस स्टेशन भी बनाया जाता है, उसके अंदर अलग अलग एरिया होते हैं। साइंस लैब भी रहेगी, उसके बाद आपका जो लिविंग एरिया भी रहेगा, है ना। तो यहाँ पे स्पेस के अंदर जैसे मान लो अभी तियाने को भेज रहे हैं तो ये उसके साथ कनेक्ट करना है और ये धीरे धीरे हमारा पूरा जो स्पेस स्टेशन तैयार हो जाएगा, ठीक है जी। तो अभी तियाने को भेज रहे थे, जिसका नाम, जिसको बोला जाता है हेवनली हार्मोनी, ठीक है, मॉड्यूल है जो फर्स्ट ऑफ थ्री की कंपोनेंट है जो कंस्ट्रक्शन ऑफ चाइना के स्पेस स्टेशन के। तियाने क्या करेगा, management and control hub of space station, तो ये मैनेजमेंट और कंट्रोल करेगा। स्पेस स्टेशन का नाम क्या है, हेवनली पैलेस। तो अगर देखो अब इंडिया का तो है नहीं, तो हमें ज़्यादा टेक्निकल डिटेल के अंदर जाने की ज़रूरत भी नहीं रहती, ठीक है। UPSC के अंदर ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, तो UPSC पूछती है डिटेल के अंदर, जहाँ मान लो इंडिया और किसी और कंट्री है, जैसे नासा मेनली, तो वहाँ पे नासा के साथ कोई के दोनों का प्रोजेक्ट है, वहाँ पे डिटेल के अंदर पढ़ना है, तो इंडिया का है वहाँ पे डिटेल के अंदर पढ़ना है, इसके लिए इतनी डिटेल सफिशिएंट है हमारे लिए। तो स्पेस स्टेशन क्या है, जो only second after international space station हमने लॉन्च किया था, ठीक है, वो ऑलरेडी हमने पढ़ लिया। उसका लाइफ स्पैन, अब इसका लाइफ स्पैन दस साल है, तो बोला जाता है फिफ्टीन ईयर उसको एक्सटेंड कर लेंगे। प्रीवियसली भी जैसे तियांगोंग वन और टू ये ट्रायल स्टेशन ट्रायल वर्जन भी थे, यहाँ पे भी जो मॉड्यूल वगैरह पहले, क्योंकि को, कोई भी कंट्री है, जैसे इंडिया ने भी अगर स्पेस स्टेशन बनाना है तो वहाँ पे बहुत सारे पहले एक्सपेरिमेंट वगैरह किए जाते हैं वहाँ पे सर्वाइवल के लिए, तो यही है इनके भी। तो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन जो है वो भी आ, अभी ऐसा बोला रहा है कि ट्वेंटी थर्टी तक हम इसको एक्सटेंड कर सकते हैं। तो आपको पता है कि जो स्पेस एक्स है वहाँ पे उन्होंने अभी बहुत सारे जो क्रू को भेजना स्टार्ट कर दिया इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के अंदर। ये पहले मेनली रशिया करता था, अब रशिया को लगा कि मेरी मोनोपोली गई, तो रशिया ने बोला कि हम अपना स्पेस स्टेशन भी बनाएंगे, ठीक है जी। तो ये स्पेस डेब्रिज भी होगी हमारी, तो यहाँ पे हमने ये भी रिमूव डेब्रिज कर लिया, प्रोजेक्ट नेत्रा कर लिया, ठीक है जी। अब बात करते हैं आगे Black Fungus की। फंगस हमें जनरली पता है जहाँ पे मॉइस्ट एरिया होता है वहाँ पे लगते हैं, ठीक है जी। अब कोविड नाइन्टीन के केस के अंदर भी फंगस के बहुत ज़्यादा केसेस आने लग लग गए हैं। Black Fungus बहुत ज़्यादा डेंजरस है, ठीक है, इससे डेथ के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। अगर किसी ऑर्गन के होती है तो वहाँ पे उस ऑर्गन को रिमूव करना पड़ता है। चलो अब बात करते हैं, पहले तो ये है मॉइस्ट कंडीशन, ठीक है। दूसरा इसके अंदर जो है वो है जो इम्यूनिटी, तो बहुत अगर वीक इम्यूनिटी है उसके इसके अंदर हो सकता है, ज़्यादा चांसेस है, स्पेशली डायबिटीज़ के अंदर। मॉइस्ट के अंदर जैसे आपको ऑक्सीजन है, वहाँ पे वाटर की अगर मान लो प्रेजेंस होती है तो ए, इंसान की बॉडी के अंदर जो मॉइस्ट एरिया बहुत जनरेट हो जाता है, जिससे ज़्यादा चांसेस हैं कि कोविड के कारण जो हम बहुत सारा ऑक्सीजन सप्लाई कर रहे हैं तो उसको ध्यान से रखना पड़ेगा। अदरवाइज़ अगर मॉइस्ट एरिया यहाँ है ना क्रिएट होता है तो वहाँ पे फंगस के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं और ये अभी केसेस देखे गए हैं। तो Black Fungus के बारे में पढ़ते हैं, जैसे दिल्ली, महाराष्ट्र, गुजरात, यहाँ पे केसेस देखेंगे। Black Fungus म्यूकोर माइकोसिस और Black Fungus है, ठीक है, रेयर फंगल इन्फेक्शन है, ठीक है। इस कौन सी फंगस का नाम क्या है, म्यूकोर, ठीक है। अब ये वेट सरफेस के ऊपर ज़्यादा ग्रो करती है, वो कोई भी फंगस है ज़्यादातर वेट सरफेस के ऊपर ही ग्रो करती है। अब ट्रांसमिशन क्या है इसका, ट्रांसमिशन जैसे coming in contact with fungal spores, ठीक है, छोटे छोटे स्पोर होते हैं Environment के अंदर जिससे वो रिप्रोड्यूस करती है बेसिकली स्पोर्स के थ्रू अपना नंबर इंक्रीज करती है सिंपल लैंग्वेज के अंदर। तो यहाँ पे अगर उसके कंटेक्ट से के अंदर आता है बंदा, वहाँ पे फैल सकती है, ठीक है जी। उसके बाद एयरबॉर्न कोविड नाइन्टीन इन्फेक्शन है, इसके इसके अंदर ज़्यादा चांसेस है, ठीक है जी। तो ये ज़्यादा देखी गई है जो फर्स्ट वेव के अंदर infection came to the light during first wave, ठीक है जी। It was previously known as zygomycosis, ठीक है जी। तो आपको प्री के लिए क्या याद रखना है, आपको इसका ये ना वाला नेम भी याद रखना है, ध्यान रखना। आ, ऐसा ना हो UPSC Black Fungus की ये कर दे, तो वहाँ पे एक ट्रांसमिशन याद रखना है कैसे होती है। कोविड से क्या रिलेशन है, affect COVID nineteen recovered patient, ठीक है, क्योंकि उनके अंदर अगर जिनके अंदर जैसे मान लो डायबिटीज़ है, किडनी, हार्ट फेलियर, कैंसर है ना, ऐसे पेशेंट को ये ज़्यादा अटैक करती है क्योंकि उनकी जो इम्यूनिटी ऑलरेडी कंप्रोमाइज़ होती है, तो कम इम्यूनिटी होगी तो यहाँ पे डिजीज़ के ज़्यादा चांसेस है। मोस्टली यहाँ पे ये डायबिटिक पेशेंट के अंदर देखी गई है।
प्रायर टू कोविड इरा ये बहुत ही रेयर होती थी, इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज़ पीपल के अंदर होती थी। तो ये भी कंडीशन कोविड के अंदर भी इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज़ पेशेंट बहुत रहते हैं, है ना। तो यहाँ पे डायबिटीज़, किडनी, तो यहाँ पे भी अगर इससे पहले भी देखें तो इसी केसेस के अंदर ज़्यादा रहती है। Corona virus itself reduce immunity level, है ना। तो अगर किसी को कोरोना हो गया तो वहाँ पे इम्यूनिटी थोड़ा सा कम हो जाती है। और दूसरी बात, यहाँ पे हम बहुत ज़्यादा स्टीरॉयड देते हैं अगर सीरियस है पेशेंट, तो स्टीरॉयड ज़्यादा देने का भी अभी रिसेंटली उन्होंने बोला कि उसके उसके कारण भी यहाँ पे फंगस के ग्रो होने के ज़्यादा चांसेस हैं, ठीक है। जो भी सर्वाइवर है, वल्नरेबल है इस इन्फेक्शन से, तो ये उसको ध्यान रखना पड़ेगा बहुत ज़्यादा पेशेंट को, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ पे बोला है कॉमन सिम्टम क्या है। एज सच मैंने आपको पहले बताया कि सिम्टम ज़्यादा याद नहीं करने होते, सिम्टम के अंदर जो मेन है बस वही पार्ट है, उसके अंदर हमने देखना होता है। जैसे मान लो यहाँ पे हेडेक है, नेज़ल साइनस कंजेशन है, black lesion on nasal bridge है ना, upper inside fever, pain under eyes, तो ये सारे बहुत सारे अगर आप देखो UPSC के अंदर तो आज तक UPSC ज़्यादातर सिम्टम वाला क्वेश्चन पूछती नहीं है। सिम्टम वहाँ पे लाइन डाली जाती है जहाँ पे बहुत ज़्यादा जो मेन है, जैसे टीबी है वो मेनली बोलेगा वो लंग्स को इफेक्ट करती है, या अपना ये कोविड है तो मेनली लंग्स को, हाँ ये ऐसी ऐसी बात तो चल जाती है। दूसरी ये वाले जनरल होते हैं तो वहाँ पे मोस्टली 99% होता है कि जो सिम्टम वाला अगर आपकी जो स्टेटमेंट आ भी गई तो आपको नहीं आती तो बाकी आप स्टेटमेंट के बेसिस के ऊपर अपना आंसर निकालो, इसको 99% हम करेक्ट मान के चलते हैं, ठीक है जी। तो वहाँ से आंसर हमारा निकल जाएगा। ट्रीटमेंट क्या है इसकी, <coughs> जो ऑक्सीजन सपोर्ट के अंदर है, water does not leak from humidifier, यही मैंने ऑलरेडी बता दिया कि वाटर लीक नहीं होना चाहिए, अदरवाइज वहाँ पे और ज़्यादा चांसेस हैं कि आपकी फंगस ग्रो कर जाएगी। रैशनल यूज़ ऑफ स्टीरॉयड, ठीक है जी। अर्ली डिटेक्शन, अगर अर्ली डिटेक्शन हो जाएगी तो बेनिफिट हो जाता है। एमआरआई डिटरमाइन करता है डैमेज एंड फंगस। अगर मान लो आपने डायग्नोज नहीं की है ना, लेफ्ट अनडायग्नोज, तो यहाँ blindness, removal of nose, jaw bone, even death, ये सारे केसेस होते हैं। तो ऐसा इसकी प्रॉपर कोई ट्रीटमेंट नहीं है। तो जो भी अगर जिस एरिया को इफेक्टेड है वहाँ पे सर्जिकल हम ट्रीटमेंट करते हैं ज़रा इसके अंदर, ठीक है जी। मॉर्टेलिटी रेट देखें तो मोर देन फिफ्टी परसेंट है, ठीक है जी, ये अगर आपने लेट डायग्नोज किया। Bihar warns lumpy skin disease, अब ये भी एक और डिजीज़ आ गई है। स्प्रेड है लंपी डिजीज़ का जो वायरल इलनेस है, पहली बात जो हमने याद रखना है। Lumpy skin disease क्या है? Pox virus lumpy skin disease virus है। तो ये एक किससे होती है, बैक्टीरिया या वायरस, तो वायरस से होती है पहली बात। It appears nodule, nodule basically ऐसे लंप बनते हैं, ठीक है जी, नोड्यूल होते हैं दो टू टू फाइव सेंटीमीटर। तो अब ये नोड्यूल क्या करते हैं, विद द टाइम ये बड़े होते रहते हैं और लार्ज वूंड के अंदर कन्वर्ट कर जाते हैं और डीप वूंड के अंदर, ठीक है जी, एनिमल्स के अंदर। तो इन सम केसेस जैसे ten percent according to Food and Agriculture Organisation the infected animals come to disease, ठीक है जी, जो भी इन्फेक्टेड एनिमल ज़्यादातर डेथ होती है, ज़्यादातर तो नहीं मतलब कुछ केसेस के अंदर, ठीक है। उसके बाद ईजिली स्प्रेड करता है, कैसे? बाय ब्लड सकिंग इंसेक्ट, जैसे मॉस्किटो है, फ्लाइज है, टिक्स है, ठीक है जी, सलाइवा, कंटेमिनेटेड वाटर, फूड, ठीक है जी, नो ट्रीटमेंट। तो हमने आपको, मैंने ऑलरेडी बताया, कोई डिजीज़ करते कोशिश किया करो, अगर इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है, वो डिजीज़ का कॉज क्या है, ठीक है जी। और उसके बाद ट्रांसमिशन, ये कैसे ट्रांसमिट होती है, उसके बाद ट्रीटमेंट या वैक्सीन, और एक अपडेट के लिए बना लेना कि क्या उसके अंदर कुछ अपडेशन आती है, मतलब अगर इंडिया के अंदर है तो कहाँ कहाँ पे कौन कौन से एरिया के अंदर है। ग्लोबल स्प्रेड देखें तो ये पहले अफ्रीका और वेस्ट एशिया के अंदर ही कन्फाइंड थी, उसके बाद, ठीक है, उसके बाद ये क्या हुआ, धीरे धीरे जो एंडेमिक उसी एरिया के अंदर रहती है ना, तो ये स्प्रेड होने लगी। टर्की ग्रीस के अंदर देखी गई, then Balkan region, then Russia, ठीक है, बांग्लादेश के अंदर 2019 के अंदर देखी गई, तो एशिया के अंदर भी ये बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो गई। उसके बाद अगर आप अभी देखो, आप चाइना, इंडिया है ना, नेपाल, भूटान, वियतनाम, ठीक है जी, हांगकांग। तो अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए कि ये मेनली आपका अफ्रीका रीजन के अंदर ही है जो, या UPSC ऐसा पूछ ले कि ये अफ्रीकन रीजन से या एशिया के अंदर सिर्फ इंडिया के अंदर ही है, है ना, तो वो स्टेटमेंट गलत होगी। तो यही ऐसा आपको ये नहीं देखना है कौन कौन सी कंट्री के अंदर, आपको रीजन वाइज देखना है क्या एशिया के अंदर है, हाँ या ना, बस इतना आपने आंसर रखना है, तो आपका ये ईजिली आपकी प्रिपरेशन जो है बहुत ईजी हो जाएगी। इम्प्लीकेशन क्या है, अब आपको पता है एनिमल्स को होगी है ना, तो उससे क्या होगा, जैसे मिल्क है, मिल्क प्रोडक्शन वो डिक्रीज़ कर जाएगी, इनफर्टिलिटी हो जाती है, है ना, तो उसके बाद डैमेज जैसे नोड्यूल फाइब्रस, मतलब बहुत ज़्यादा डैमेज होगा, मतलब इतना समझो कि आपकी काउ बुफेलो वगैरह है ना, इनको बहुत ज़्यादा डैमेज होगा। अगर डैमेज होगा तो इनकी प्रोडक्शन, मिल्क प्रोडक्शन कम होगी, मिल्क प्रोडक्शन कम होगी तो फार्मर की इनकम के ऊपर इम्पैक्ट पड़ेगा। अब इसको नोटिफाइबल डिजीज़ बोल दिया है, किसने बोला है? ओ आई ई ने, इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, वन हेल्थ कंसेप्ट के अंदर भी ये आती है, ऑर्गेनाइजेशन फॉर एनिमल हेल्थ, ठीक है जी। ये अब इसने जब नोटिफाइबल डिजीज़ डिक्लेयर कर दिया तो जो भी कंट्री है जिसके अंदर है उसको मस्ट है इन्फॉर्म करना कि ये आउटब्रेक हुआ है डिजीज़ का, ठीक है। येट नो कंसोलिडेटेड फिगर, तो अभी जैसे मान लो department of animal husbandry and dairy जो इंडिया का है, वहाँ पे उसके पास कुछ एक्चुअल स्प्रेड कितना हुआ कितना नहीं उसका कोई डेटा नहीं है। यही प्रॉब्लम है इंडिया के अंदर। Social Stock exchange की बात कर लेते हैं, जैसे आपने बहुत देखा होगा पहले बहुत सारी सोशल एक्टिविटीज़ ऑर्गेनाइजेशन करती हैं। अब वो सोशल एक्टिविटीज़ जब करती हैं तो वहाँ पे होता क्या कि आपको जितना भी मान लो पैसा है, है ना, जैसे लोग देते हैं, तो अब लोग देते हैं ठीक है, लेकिन उसके अंदर क्या होता है कि उस बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन अच्छा काम तो करना चाहती हैं, ठीक है जी, लेकिन उनके पास इतना पैसा नहीं होता, तो उनको पैसे का सोर्स क्या चाहिए। तो अभी इन्होंने बोला कि भाई हम ऐसा करते हैं कि सोशल इम्पैक्ट जो है क्रिएट करने के लिए एक स्टॉक एक्सचेंज के अंदर आप जाओ, वहाँ से पैसा आप रेज़ कर सकते हो, लोग ख़रीदेंगे और पैसा आपके पास आएगा, ठीक है जी। तो ये एक अच्छा मेथड है। तो अभी इन्होंने इसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे सेबी ने एक टेक्निकल ग्रुप बनाया, ठीक है जी, कि आप Social Stock exchange के अंदर रिपोर्ट सबमिट करो भी कैसे कैसे ये काम होगा, ठीक है। तो इसके लिए इन्होंने रिकमेंडेशन दी। रिकमेंडेशन के अंदर क्या बोला, पहली बात corporate foundation, political religious organisation, activities, professional trade association, infrastructure, ये सभी परमिटेड नहीं है, ऑल दो ये रिकमेंडेशन है, ठीक है, Social Stock exchange के अंदर। दूसरा, दो तरह की है, एक फॉर प्रॉफिट है, मतलब जो प्रॉफिट अर्न करेगा कुछ रखेगा उसमें, ठीक है। दूसरा है नॉट फॉर प्रॉफिट, है ना, जो जितना आया वो सारा उसके अंदर दोबारा सोशल एक्टिविटीज़ के अंदर लगा दिया, ठीक है जी। दोनों एलिजिबल है as per recommendation if they are able to show their primary goal is social intent. अगर वो ये शो करते हैं कि भाई जो पैसा हम हमारे पास आएगा वो हमारा प्राइमरली हम जो सोशल इम्पैक्ट क्रिएट करेंगे, लोगों की हेल्प करेंगे, जो भी हंगर है, एजुकेशन, उसके अंदर इन्वेस्ट करेंगे, ठीक है जी। दूसरी बात, दे टारगेट अन अंडरसर्व्ड, है ना, लेस प्रिविलेज पीपल, ठीक है, should have at least sixty seven percent of activities qualifying as eligible activities. तो ऐसी एक्टिविटीज़ एज एटलीस्ट 67 होनी चाहिए, जो टोटल एक्टिविटीज़ 100% है तो 67% जो लोगों के लिए होनी चाहिए, जो अंडरसर्व्ड लोग हैं, जो लेस प्रिविलेज लोग हैं, ठीक है जी। ओके, आगे बढ़ते हैं। जो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, इट हैज़ रिकमेंडेड फंड कैसे रेज करें, इक्विटी से रेज कर सकते हैं, zero coupon zero principal bond, ठीक है। जीरो कूपन बॉन्ड जो जनरली होता है जिसके अंदर हम डिस्काउंटेड प्राइस के ऊपर, आपको पता है बॉन्ड हमने पढ़े थे, वहाँ पे इंटरेस्ट मिलता है आपको, लेकिन जो जीरो कूपन होते हैं उनके अंदर आपको इंटरेस्ट नहीं मिलता। वहाँ पे आप जैसे मान लो हंड्रेड का है तो आपको सेवेंटी का मिल जाएगा, उसके बाद आपको हंड्रेड रुपये पूरे मिल जाएंगे जब आपका वो टाइम मेच्योर होगा, ठीक है जी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, जो एफ पी ई है, ठीक है जी, ठीक है, यहाँ पे उसके बाद डेवलपमेंट इम्पैक्ट बॉन्ड, तो जो भी आपका जो बॉन्ड है उसका जो डेवलपमेंट के लिए लगाया जाता है उसको नाम ही बस चेंज किया है बॉन्ड, ये सोशल इम्पैक्ट वही चीज़ है, सोशल इम्पैक्ट म्यूचुअल फंड, उसके बाद grant in grant out provision भी रखी गई है, ठीक है, जो हंड्रेड परसेंट रहेगा तो उसके अंदर कोई इशू नहीं आएगा। तो ये सारी ऑल्दो यहाँ पे रिकमेंडेशन ही है, तो हमें इतना ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत भी नहीं, ठीक है जी। लेकिन हाँ, आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है Social Stock exchange के अंदर होता क्या है। तो यहाँ पे भी जो फॉर प्रॉफिट एंटरप्राइजेज हैं उनके अंदर इक्विटी डेट के अंदर development impact bond, social venture funds जो एक बार दिया जाता है उसके अंदर ये इन्वेस्ट करेंगे, ठीक है जी। तो अलग अलग इनके लिए बनाया गया, जो अभी जो अगर हम बात करें जो टेक्निकल ग्रुप ने रिकमेंडेशन दी है, ठीक है जी, अब उसने रिपोर्ट सबमिट की है, तो ऐसा नहीं कि आपके मतलब आप अपने दिन रात इसी को पढ़ते रहो, ठीक है जी, दिन रात इसी को नहीं पढ़ना, बस आपने एक बार पढ़ लिया यहाँ पे बस, ठीक है। उसके बाद अभी सेबी इसके अंदर क्या मानता है क्या नहीं मानता, उसके बाद देखेंगे कि भाई फाइनली हमें क्या UPSC की प्री के लिए याद रखना है, ठीक है। एनलिस्टेड जो एंटाइटीज लिस्टेड है Social Stock exchange के अंदर, उनको अब देखो वहाँ पे ट्रांसपेरेंसी भी रहनी चाहिए, है ना, तो उनको डिस्क्लोज करना पड़ेगा सोशल इम्पैक्ट रिपोर्ट कि उन्होंने क्या क्या काम किया, वो भी आपको एनुअल रिपोर्ट देनी पड़ेगी, ठीक है जी। उसके बाद जो भी एक्टिविटीज़ हैं एलिजिबल एक्टिविटीज़, वो क्या क्या हैं, hunger, poverty, malnutrition, inequality, rural sports के ऊपर आप लगा सकते हो ये पैसा, प्रमोटिंग जेंडर इक्वलिटी, है ना, एल जी बी टी क्यू इसके अंदर, देन स्लम एरिया डेवलपमेंट के अंदर। तो स्लम एरिया के अंदर एक किस, आपने ये भी बोला था कि स्लम एरिया के ऊपर आप केस स्टडी करवाओ, वो भी करवाऊंगा मैं अभी, तो मुझे याद है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है जी। तो ये केस स्टडी आपकी आने वाले दिनों में कवर हो जाएगी। Affordable housing, forest, wild life conservation के ऊपर आप कर सकते हो, लाइवलीहुड लोगों का, रूरल अर्बन एरिया का, प्रमोशन ऑफ फाइनेंशियल इंक्लूजन, है ना। तो ये सारे ऐसे एरिया हैं जहाँ पे आपने देखा होगा गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा काम कर रही है, ज़रूरत भी है, है ना, लेकिन अभी भी ये सारे इशू हमारे रहते हैं। तो जो Social Stock exchange है, अगर वहाँ से पैसा जनरेट होता है तो इन एक्टिविटीज़ के ऊपर लगेगा, तो इंडिया के अंदर ये जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट के चांसेस हैं, ठीक है, आउटकम जो इसका सिग्निफिकेंस के इनके एक्टिविटीज़ है। तो यहाँ पे ठीक है जी, Social Stock exchange का मैंने आपको समझा दिया था, Social Stock exchange क्या है, ठीक है, जो अल्टरनेटली फंड देती है। तो यहाँ पे देखो व्हाट इज़ सोशल एंटरप्राइजेज क्या है, जैसे मिशन है इनका, इकोनॉमिक, सोशल, कल्चरल, Environmental, ये सारा काम करना है हमने, है ना। इसके लिए जो भी पैसा आएगा, चाहे वो एक्सचेंज से आता है कहीं से आता है, तो वो सारा पैसा आएगा, जो भी प्रॉफिट होगा उसको दोबारा री इन्वेस्ट करते हैं, ठीक है, उसी के अंदर। तो ऐसे ये काम करती हैं, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं, Resident Welfare Association. आपने देखा हो सोसाइटी के अंदर बहुत सारी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन बनती हैं बड़ी बड़ी सोसाइटीज़ के अंदर, है ना, जो लोगों के इश्यूज उठाती हैं कि भाई आपने ठीक है क्या क्या इशू है, रोड का क्या इशू है, और ये वाले सारे इशू चलते हैं, है ना। तो अब ये Resident Welfare Association ने बहुत सारे घरों के अंदर ही बड़े बड़े बेड लगा दिए कोविड के केसेस के अंदर। अब वहाँ पे इशू ये आ रहा है, उनके पास ऑक्सीजन की जो सप्लाई वो प्रॉपर नहीं है। ऐसा ऐसा नहीं है कि वो हॉस्पिटल बना दिया उन्होंने, उन्होंने सिर्फ मान लो अगर हॉस्पिटल फुल है तो एक बीच में रास्ता तैयार कर दिया कि मान लो कोई किसी को कोविड है, उसको सांस नहीं आ रही, तो उसको वहाँ पे रखेंगे, थोड़ी बहुत ऑक्सीजन देंगे, जो भी मतलब फर्स्ट एड के टाइप का वहाँ पे काम कर सकते हैं वो करेंगे। उसके बाद वहाँ पे जैसे हॉस्पिटल खाली होगा उसके अंदर शिफ्ट कर देंगे। लेकिन इशू वही है कि यहाँ पे इनके पास डॉक्टर की कमी है, और उसके बाद जो यहाँ पे ऑक्सीजन वगैरह सिलेंडर है ना, वो सारी कमी है। तो ये देखते हैं रेजिडेंशियल वेल, वेलफेयर एसोसिएशन है क्या। यहाँ पे किसके अंदर रजिस्टर है, सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट के अंदर है, ठीक है। Each state may have amendment include from time to time these shall be applicable on. जो भी मतलब कोई भी स्टेट है वो अपनी टाइम टू टाइम अमेंडमेंट कर सकती है कि क्या क्या इनके ऊपर एप्लीकेबल होगा क्या नहीं। फंक्शन क्या है, जैसे विद इन सोसाइटी, ठीक है। बहुत सारे काम करती हैं, जैसे इंटरनल रोड के ऊपर improvement in amenities, common facilities है ना, जैसे मान लो पार्क बना दिया, पार्क के अंदर क्या क्या फैसिलिटी होनी चाहिए, क्या क्या नहीं, स्ट्रीट लाइट चलती है नहीं चलती, ओवरऑल क्लीननेस, ये सारे काम ये देखती हैं, ठीक है। बिगर सोसाइटी के अंदर जैसे कमर्शियल एक्टिविटीज़ को भी देखती हैं, जैसे मान लो शॉप्स, बाज़ार, बैंक है ना, ट्रांसपोर्टेशन, वो भी सारा काम देखती हैं। तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। ऐसे क्वेश्चन UPSC के अंदर आते हैं जो ज़्यादा न्यूज़ के अंदर नहीं है, हाईलाइटेड नहीं है, लेकिन इंपॉर्टेंट तो डेफिनेटली है, ठीक है। अब इनकी स्ट्रक्चर क्या होती है, अपना ही प्रेसिडेंट होता है, वाइस प्रेसिडेंट होता है, जनरल सेक्रेटरी, सेक्रेटरी, वो सारे जो पैसे वगैरह लोगों लोग भी देते हैं यहाँ पे पैसे, तो उनके पैसे इकट्ठे करते हैं, उसके बाद डेवलपमेंट का काम थोड़ा बहुत ये करते रहते हैं। Governed by society registration act, ठीक है। फाइनेंशियल ईयर इनका ये तो हमें याद करने की जरूरत नहीं है। सिलेक्शन ऑफ मेंबर्स जो है वो कहाँ से कैसे होगी इनके, through election during general body meeting. तो जब जनरल बॉडी मीटिंग होगी वहाँ पे इलेक्शन होगी, तो उस इलेक्शन के अंदर ये बता दें कौन प्रेसिडेंट है, वाइस प्रेसिडेंट, वो सिलेक्ट कर लेंगे। रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, जहाँ पे भी रहते हैं उसको मेंटेन करना, फाइनेंसेस को मेंटेन करना, रिकॉर्ड करना, सोसाइटी इंप्लीमेंटेशन जो भी रूल है सोसाइटी के बेसिकली मेंटेनेंस के लिए, क्योंकि अगर ये ऐसी एसोसिएशन ना बनाए तो क्या होगा, बहुत सारे आपको जो सोसाइटी के काम है वो कोई कर ही नहीं पाएगा, इंडिविजुअल लोगों से थोड़ी ना होते हैं, है ना। अब बात करते हैं FCRA की। आपको पता है कि एन जी ओ, एन जी ओ अगर मैं बात करूँ कुंदाकुलम न्यूक्लियर पावर की, वहाँ पे बहुत सारी एन जी ओ बैठी रही कि ये इस न्यूक्लियर पावर प्लांट का इम्पैक्ट पड़ेगा पीपल के ऊपर, ठीक है जी। तो डिबेट स्टार्ट हो गई भाई इंडिया के अंदर आपका जो डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ हैं वो बहुत सारी एन जी ओज रोकती हैं। अब एन जी ओ के पास पैसा आता है फ़ॉरेन से, मान लो आपको चाइना, चाइना आपका पैसा दे रहा है किसी एन जी ओ को, वो एन जी ओ को बोलता है भाई यहाँ पे भी गवर्नमेंट कोई काम करे वहाँ पे उसका आपने अपोज करना है, लोगों को इकट्ठा करना है और वहाँ पे उस प्रोजेक्ट को, जैसे बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है हमारे, है ना, जिसके अंदर बहुत सारे लोग हैं, जैसे आपने कोई हाइड्रो प्लांट लगाना है वहाँ पे भी बहुत सारे लोग हैं जहाँ पे जिनकी डिस्प्लेसमेंट होती है, वहाँ पे भी एनजीओ बैठ जाएगा, ठीक है। मतलब जो भी, हाँ ठीक है, वो जेन्युइन है कि अगर लोगों की जो भी इश्यूज़ हैं वो गवर्नमेंट को डेफिनेटली सॉल्व करने चाहिए, लेकिन कई बार क्या होता है कि गवर्नमेंट अपनी तरफ से एफर्ट जो भी बनता है वो करती है, फिर भी लोग क्या करते हैं कि वो एनजीओ वगैरह बैठे रहते हैं वहाँ पे, तो वहाँ पे ऐसा लगता है कि जो डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ हैं इंडिया के अंदर उसको आपने स्टॉल कर दिया, उसको आपने रोक दिया है। इसीलिए गवर्नमेंट इनके ऊपर कुछ रेगुलेशन बनाती है। इसीलिए उनमें से एक है फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट, कि फॉरेन से जो कंट्रीब्यूशन होगी वो क्या क्या होगी, कैसे रेगुलेट करना है। अदरवाइज़ बहुत सारी इंडिया की ऐसे है ना, जैसे चाइना भी है और भी बहुत सारी कंट्रीज हो सकती हैं कि वो इंडिया के अंदर जो इंटरनल डिस्टर्बेंस क्रिएट करने के लिए एनजीओ को पैसे देती है, ठीक है जी। अभी अमेंडमेंट की थी इन्होंने, तो दिल्ली के अंदर अब वहाँ पे ये कर दिया कि आपने जो जो भी आपका अकाउंट है वो ओपन करना है दिल्ली के अंदर, ठीक है जी। अब एनजीओ कहते हैं कि भाई इतनी दूर जाके हमने दिल्ली के अंदर अपना अकाउंट खोले हैं, भाई उसका हमें बहुत ज़्यादा इश्यूज़ आ रहे हैं। इवन आपका जो कोविड के टाइम के ऊपर जो फर्स्ट वेव के अंदर बाद गवर्नमेंट ने खुद माना था पार्लियामेंट के अंदर कि एनजीओ ने बहुत ज़्यादा हेल्प की है लोगों के एक बहुत सारा खाना पहुंचाने के लिए, तो एनजीओ का पॉजिटिव इम्पैक्ट भी है।
तो एनजीओ ने ये बोला भी आपने वहाँ पे जो बैंक अकाउंट की बात की है अमेंडमेंट के अंदर दिल्ली के अंदर, उसके कारण हमें बहुत सारा जो फॉरेन से फंड हमें मिल नहीं पा रहा, ठीक है जी। तो इसके बारे में हम पढ़ेंगे। दूसरा इशू क्या है, जैसे can receive foreign contribution for five purpose, ठीक है जी। जो भी रजिस्टर एनजीओ, तो गवर्नमेंट ने बोला रजिस्टर करो एनजीओ को, social, educational, religious, economic, cultural, ठीक है जी। अब ये रजिस्ट्रेशन जो है FCRA के अंदर ये मैंडेटरी है। अगर आपने फॉरेन से फंड चाहिए तो आपको यहाँ पे रजिस्टर कराना पड़ेगा। तो अगर जैसे मान लो रजिस्टर कराया तो गवर्नमेंट का एटलीस्ट वो चेक करेगी कि भाई ये, अ, अ, जो एक्टिविटीज़ हैं वो जो फॉरेन फंड से कौन सी एक्टिविटीज़ हो रही हैं, पहली बात। दूसरी बात कि क्या कुछ इलीगल एक्टिविटी तो नहीं हो रही। तो अराउंड 22,591 FCRA registered N G Os हैं, ठीक है जी। तो अभी ये एन जी ओ ने दिल्ली हाई कोर्ट चले गई है, ठीक है जी। अब वहाँ पे इन्होंने बोला कि जो होम मिनिस्ट्री है, जहाँ पे जो रूल लेके आई है, होम मिनिस्ट्री को ये बोला है कि जो डेडलाइन है कि FCRA के अंदर आपने अकाउंट, अ, ओपन करना है एस बी आई ब्रांच के अंदर जो पार्लियामेंट के पास है, ठीक है जी। तो गवर्नमेंट ने बोला कि आपको यहाँ पे इसके अंदर, अ, अकाउंट अपने को खोलना ही पड़ेगा, ऐसा नहीं आप कोई भी बैंक के अंदर अकाउंट खोल लो इंडिया के अंदर, तो यहाँ पे ही खोलना पड़ेगा। तो इससे जो गवर्नमेंट की विजिलेंस ज़्यादा इंक्रीज़ होगी। अगर उसको लगता है कोई एनजीओ का फॉरेन से फंड आ रहा है और उसको इसने डाइवर्ट करके किसी और एक्टिविटी के अंदर लगा दिया, तो वहाँ पे उसको, अ, ऐसा हो सकता है उसको बैन कर दें या कुछ भी हो सकता है ना। तो ये सारा रेगुलेशन के लिए किया गया गवर्नमेंट की तरफ से। तो यहाँ पे और क्या है इसके अंदर जो issue, it applied to open account before, मतलब एक, अ, जो पिटिशनर है उसने बोला कि भाई मैंने अकाउंट खोलने के लिए मैं तैयार हूँ, लेकिन मैंने जो थर्टी फर्स्ट, अ, मार्च है उससे पहले अप्लाई कर दिया, लेकिन आपकी जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसने बहुत ज़्यादा डिले किया, ठीक है, बैंक ने किया, मिनिस्ट्री ने किया, तो अल्टीमेटली मेरा अकाउंट जो खुल नहीं पाया, तो क्या करें इसके अंदर, ठीक है जी। तो ये सारे इश्यूज़ हैं, वहाँ से आपने एक लाइन मेंस के लिए रखनी है कोई भी कि भाई क्या इशू अभी रिसेंटली। अब पढ़ते हैं अमेंडमेंट जो 2020 के बारे में। पहले एक्ट जो था वहाँ पे ये बोला गया, जैसे इलेक्शन कैंडिडेट, एडिटर है ना, पब्लिशर, न्यूज़पेपर, जजेस, गवर्नमेंट सर्वेंट, ठीक है, member of any legislature party, political party, ये फॉरेन से फंड नहीं ले सकते, पहली बात। अमेंडमेंट ने ऐड कर दिया पब्लिक सर्वेंट, ये भी नहीं ले सकते, ठीक है जी। पब्लिक सर्वेंट क्या है, any person who is in service और pay government remunerated by government for performance of any public duty. तो अगर पब्लिक सर्वेंट मान लो कहेगा मैं फॉरेन से फंड लेता हूँ, यहाँ पे कोई एक्टिविटी करूँगा, लोगों की हेल्प करूँगा, तो ऐसा काम यहाँ पे नहीं होगा, ठीक है जी। Transfer of foreign contribution act के अंदर क्या था, फॉरेन कंट्रीब्यूशन जो है, ठीक है जी, can not be transfer to any other person unless, मतलब किसी और, मान लो आपने पैसा लिया, आप किसी और पर्सन को ट्रांसफ़र नहीं कर सकते unless such person is also registered and accept foreign contribution, ठीक है। अगर वो दूसरा पर्सन भी आपका जो FCRA के अंदर रजिस्टर्ड है, आप भी रजिस्टर्ड हो, तो आप ट्रांसफ़र कर सकते हो, ये एक्ट के अंदर था। अमेंडमेंट ने क्या बोला, prohibit transfer of foreign contribution to any other person, इसने बोला कि नहीं, ये भी आप नहीं कर सकते, अगर आपके लिए आए तो आप ही करोगे, ठीक है जी। अब ये पर्सन का मतलब क्या है यहाँ पे, इंडिविजुअल, एसोसिएशन, रजिस्टर्ड कंपनी।
आधार फॉर रजिस्ट्रेशन एक्ट ने क्या बोला कि आप फॉरेन कंट्रीब्यूशन एक्सेप्ट कर सकते हो, कोई चक्कर नहीं है। कब? अगर सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन है, ठीक है, आपने सेंट्रल गवर्नमेंट से लिया, ठीक है जी। अगर मान लो आप नहीं रजिस्टर हो तब भी आपको प्रायर गवर्नमेंट से परमिशन लेनी है। मतलब अगर आप बोलोगे थोड़े से लिबरल रूल है, है ना, लिबरल रूल है, यहाँ पे आप फॉरेन कंट्रीब्यूशन एक्सेप्ट कर सकते हो। अमेंडमेंट ने क्या बोला, मस्ट प्रोवाइड आधार नंबर, ठीक है जी, जितने भी ऑफिस बीरर्स हैं सभी का आधार नंबर चाहिए, आधार के बिना पैसा नहीं जाएगा। इन केस अगर फॉरनर है तो वहाँ पे कॉपी ऑफ पासपोर्ट या ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया है, कार्ड है, है ना, ये इसके बारे में हमने उसी कार्ड के बारे में अभी रिसेंटली पढ़ा था, तो वो सारा आपको जमा करवाना पड़ेगा, दिखाना पड़ेगा वहाँ पे। FCRA account act के अंदर क्या था, registered person must accept foreign contribution only in single branch of schedule bank specified by them, ठीक है, जो भी वो बोलें कि हाँ ये शेड्यूल बैंक है, इसके अंदर हमने पैसा एक्सेप्ट करेंगे। However may open more account in other bank, तो मतलब यहाँ पे एक ही अकाउंट होगा जहाँ से वो पैसा एक्सेप्ट करेंगे, उसके बाद वो पैसा अपना यूटिलाइज करने के लिए और अकाउंट खोल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक था बैंक, ठीक है। अमेंडमेंट ने क्या बोला, यहाँ पे इन्होंने बोला कि वही बैंक होगी, यहाँ पे तो ठीक है आपने एक स्पेसिफाई कर दिया मैं इस बैंक से पैसा मंगाऊंगा, यहाँ पे बोला कि भाई वही बैंक होगी जो गवर्नमेंट बुलाएगी, जो गवर्नमेंट अपनी नोटिफिकेशन से बताएगी वही बैंक होगी, उसी बैंक से आपने पैसा मंगवाना है, ठीक है। और यहाँ पे क्या है एस बी आई न्यू दिल्ली, इसीलिए ये बैंक बोल रहे हैं, एन जी ओ बोल रहे हैं भाई यहाँ पे इतनी दूर और बहुत सारी एडमिनिस्ट्रेशन डिले हो रही है, हमारे पास पैसा नहीं आ रहा। No fund other than foreign contribution should be received और डिपॉजिट इन दिस अकाउंट। तो ये वाला अकाउंट जो खोलोगे, कोई भी मान लो फॉरेन कंट्रीब्यूशन के अलावा कुछ भी इसके अंदर फंड नहीं आएगा, ठीक है जी। Person may open another account, ठीक है, फॉर कीपिंग यूटिलाइजेशन, तो दूसरा अकाउंट खोल सकते हैं उसका यूटिलाइजेशन करने के लिए, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं, रिस्ट्रिक्शन ऑन यूटिलाइजेशन। अब कौन सी रिस्ट्रिक्शन है, आपने कहाँ यूटिलाइज करना, क्या करना है। एक्ट के अंदर बोला person accepting the contribution is found guilty, अगर मान लो उसने कोई ऐसा वायलेट कर दिया, पैसा अलग मतलब जो uh, बोले हम कि जो लीगली एलोकेट नहीं किया, इलीगल काम कर दिया, ठीक है जी। द अनयूटिलाइज्ड और unreceived foreign contribution may be utilise received only with prior, मतलब आपने जैसे कोई पैसा है वो उसके बाद आपने उसका कुछ गलत इस्तेमाल किया तो आप गिल्टी फाउंड हो गए, ठीक है। गिल्टी के बाद आप जो पैसा है, जो भी अनयूटिलाइज पैसा उस अकाउंट के अंदर रहेगा, उस अकाउंट को आपने गवर्नमेंट की परमिशन दोबारा लेनी पड़ेगी, ठीक है जी। गवर्नमेंट ने मान लो बोल दिया कि चल ठीक है यार ये इसको तू यूज़ कर ले, तो आप यूज़ कर सकते हो। लेकिन अमेंडमेंट ने क्या बोला, गवर्नमेंट मे रिस्ट्रिक्ट, गवर्नमेंट ये वाला अनयूटिलाइज है उसको भी रिस्ट्रिक्ट कर सकती है, ठीक है जी, फॉरेन कंट्रीब्यूशन, ठीक है जी। This may be done if the based on summary inquiry, inquiry वगैरह होगी उसके बाद ये काम किया जा सकता है। तो अब देखो यहाँ पे भी क्या किया और रिस्ट्रिक्ट कर दिया। तो अब जितने भी हमने रूल देखे हैं तो आप ये देखोगे पहले एक्ट के अंदर जो था प्रोविज़न उसको अमेंडमेंट के थ्रू और रिस्ट्रिक्ट कर दिया है ना, और ज़्यादा हार्ड कर दिया है एनजीओ के लिए। तो ये आपने एक माइंड के अंदर लेके चलना है। अगर मान लो कोई ऐसी स्टेटमेंट आ गई, भगवान ना करे आपको नहीं आती, तो आपको थोड़ा सा इतना ध्यान रखना है कि ज़्यादातर मोस्टली केसेस के अंदर रिस्ट्रिक्ट किया तो आपकी जो आंसर है उसको आप निकालने में आपको हेल्प मिलेगी।
रिन्यूएबल ऑफ लाइसेंस एक्ट के अंदर बोला था renew within certificate within six month of expiration. तो अमेंडमेंट ने क्या बोला, government may conduct inquiry before renewing. तो यहाँ पे भी गवर्नमेंट इंक्वायरी कर सकती है रीन्यूइंग के लिए, ठीक है जी, अगर आपने जब रीन्यू करवाना है। उसके बाद reduction in use of foreign contribution for administration purpose. पहले ये था कि मान लो आपको सौ रुपये आपके पास आया, उसमें से पचास रुपये आप अपनी एडमिनिस्ट्रेशन के लिए लगा सकते हो। लेकिन इशू ये आता था, मान लो एडमिनिस्ट्रेशन के लिए लगाए, यहाँ पे बहुत सारा फंड जो है डाइवर्ट हो जाता था किसी और काम के लिए, जो इलीगल एक्टिविटी भी हो सकती है। अमेंडमेंट ने क्या बोला, उसने बोला ना अब ये फिफ्टी नहीं, अब आप सिर्फ बीस रुपये खर्चोगे एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, ठीक है जी, इससे ज़्यादा नहीं। सस्पेंशन ऑफ रजिस्ट्रेशन एक्ट के अंदर क्या बोला, गवर्नमेंट मे सस्पेंड रजिस्ट्रेशन, ठीक है, नॉट एक्सीडिंग वन एटी डेज़। तो ये वन एटी डेज़ तक आप सस्पेंड कर सकते हो। अमेंडमेंट ने क्या बोला, उसने बोला एडिशनल और वन एटी डेज़, यहाँ पे भी देखो रिस्ट्रिक्शन और इंक्रीज कर दी, ठीक है जी। तो FCRA क्या है, ऑलरेडी हम डिस्कस करें, नाइनटीन सेवेंटी सिक्स के अंदर बनाया गया, जो भी फॉरेन कॉन्ट्रीब्यूशन है उसको रेगुलेट करने के लिए, and to stop contribution which might damage national interest. वो मैंने आपको ऑलरेडी एग्जांपल बता दी कि बहुत सारी एक्टिविटीज़ जो डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ रोक देती है। Hakki पिकी ट्राइबल इंपॉर्टेंट है, या आपको पता है ट्राइब UPSC का जो फेवरेट टॉपिक है। Hakki पिकी बैटल की अगर हम बात करें तो यहाँ पे एक अपनी केस स्टडी है कि जैसे ये वाला बना दिया इन्होंने, ठीक है, पॉलीथीन से कवर कर दिया, यहाँ पे आइसोलेशन वार्ड, तो अभी इन्होंने लोकल ही बनाना स्टार्ट कर दिया कि बहुत सारा कोविड के केसेस बढ़ रहे हैं, ठीक है जी। अब ये अर्न करते हैं बाय सेलिंग मनीसरा, नेकलेसेस एंड दृष्टि बॉम्ब, ठीक है जी। तो यहाँ पे आपको पहले तो ये ध्यान रखना है कि ये वाली टर्म आपको UPSC प्री के अंदर कहीं ना आ जाए, ठीक है, अगर आ गई तो आपने ध्यान रखना है किससे रिलेटेड है। अब इन्होंने आइसोलेशन के लिए क्या किया, टेंट बनाया अपने घर के पास ही, ठीक है, रूफ कवर्ड, प्लास्टिक शीट से रूफ कवर की। बाकी लोग क्या करते हैं, supply food, ensuring medicine regularly, है ना, उसको ये सप्लाई करते हैं। आगे बढ़ते हैं, Hakki Pikki Tribe के बारे में पढ़ते हैं। Hakki पिकी ये कहाँ पे है, कर्नाटका रीजन के अंदर मिलती है, पहले तो आपको ये याद रखना है। अब हक्की का मतलब है बर्ड, पिकी का मतलब है पिक करना, मतलब कैच, तो बर्ड कैचर भी बोलते हैं इनको। Hakki पिकी कम्युनिटी जो है मेनली ये नदर्न इंडिया से माइग्रेट हुई है, ठीक है जी, और ये कर्नाटका के जो बेसिकली डिस्ट्रिक्ट के अंदर पाई जाती है। इस स्टेटमेंट को आपको स्किप भी करते हो कोई प्रॉब्लम नहीं, यहाँ पे आप कर्नाटका याद रखना। अल्टरनेटिव नेम्स क्या हैं Hakki पिकी के, हरा ना शिकारी, ठीक है जी, पाशी पारदी है ना, अदावी चेन चेर, ठीक है जी, शिकारी, तो ये सारे इसके अंदर बाकी नाम है इसके, ठीक है। कम्युनिटी साउथ पार्ट के अंदर रहती है, अभी हमने पढ़ा, ठीक है, बट ये स्पीक इंडो आर्यन करते हैं, ठीक है जी। मदर टंग क्या है, वागरी है, तो लेकिन जो बिजनेस के लिए कन्नड़ा यूज़ करते हैं। अब यूनेस्को ने, ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है, यूनेस्को ने इसको एंडेंजर्ड लैंग्वेज बोला है। अगर मैं आपको पिक करने में बोलूँ इसके लिए स्टेटमेंट, तो ये वाली जो मैंने बताई वो इंपॉर्टेंट है। उसके बाद अगर यहाँ पे वागरी मदर टंग ये वाला याद कर लेना, ठीक है जी। तो नदन से आए हैं, इतना याद कर लेना, ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है, तो यूनेस्को से, ठीक है जी। तो इंडेंजर लैंग्वेज बताया। अब ये क्राइटेरिया क्या है, अब यूनेस्को कैसे बताता है, हमने स्पीसीज़ के बारे में पढ़ा हुआ है, है ना, वल्नरेबल है, इंडेंजर है, क्रिटिकली इंडेंजर है, वो सब पढ़ा है। लेकिन क्या लैंग्वेज भी होती है? डेफिनेटली होती है। सेफ लैंग्वेज कौन सी होती है? सेफ लैंग्वेज वो होती है जो सारी जनरेशन है ना, ग्रैंडफादर, उसके बाद फादर, देन चिल्ड्रन, ये सारे बोलते हो, और इसका ग्रैंडफादर जो पिछली जनरेशन हैं उनसे अभी तक जो जनरेशन है वहाँ पे अनइंटरप्टेड है ना, जो उसको वो फैले, ठीक है, ताकि बीच में ऐसा ना हो कि भाई ग्रैंडफादर बोलता था, बच्चों को पता ही नहीं ये लैंग्वेज कौन सी है, ठीक है। वल्नरेबल लैंग्वेज कौन सी है? अब देखो यहाँ पे सेफ है, इसके अंदर कोई इशू नहीं, सारे बोल रहे हैं। ये है मोस्टली जो children, but restricted to certain domains, ठीक है जी। लेकिन इसके अंदर थोड़ी सी रिस्ट्रिक्शन रहती है, चिल्ड्रन ज़्यादातर बोलते हैं, ठीक है, मतलब फादर बो, ग्रैंडफादर बोलेगा, फादर बोलेगा, उसके बाद चिल्ड्रन जो हैं वो भी ज़्यादातर बोलते हैं, लेकिन थोड़ी बहुत रिस्ट्रिक्शन रहती है। तो अगर देखोगे पहले ये वाला ज़्यादा बोलते थे, इसके अंदर थोड़ी सी रिस्ट्रिक्शन है, इसलिए वल्नरेबल है। डेफिनेटली इन डेंजर कौन सी है? No longer been learned by children, तो आपके फादर ग्रैंडफादर बोल रहे हैं, ठीक है जी। उसके बाद मदर टंग जो चिल्ड्रन है वो उसके बोलते नहीं, तो इट मीन्स कि अब ये लैंग्वेज है, हो सकता है कि आने वाले चिल्ड्रन के भी जो आगे जो चिल्ड्रन होंगे वो डेफिनेटली इसको नहीं बोलेंगे, है ना, क्योंकि उसके उनके फादर ने नहीं बोली, ठीक है। सिवियरली इंडेंजर क्या है? स्पोकन बाय ग्रैंड पेरेंट, ठीक है जी, एंड ओल्डर जनरेशन बोलती थी अच्छी अच्छी खासी, not speak it with children, ठीक है। उसके बाद जो चिल्ड्रन है उनके साथ बोली नहीं गई, ठीक है जी। क्रिटिकल इंडेंजर क्या है? यंगेस्ट स्पीकर जो है उसका वो कौन है आपका? ग्रैंड पेरेंट्स और ओल्डर फैमिली वो है, उनके बाद ये इतना ज़्यादा बोली नहीं गई। एक्सटिंक्ट कौन सी है? जिसका कोई स्पीकर बचा ही नहीं है, ठीक है जी। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, पीपल्स लिंग्विस्टिक सर्वे इंडिया 2013 के अंदर हुआ था, तो इन्होंने बोला कि twenty twenty language two thousand two hundred twenty language है जो इंडिया के अंदर जो ख़त्म हो चुकी हैं इन लास्ट फिफ्टी ईयर, ठीक है जी। One seventy nine one ninety seven categorize as endanger, ठीक है। इशू क्या है? गवर्नमेंट हमारी ने जो लैंग्वेज रिकॉग्नाइज की है वो कितनी है? वन ट्वेंटी ट्वेंटी लैंग्वेज, ठीक है। लेकिन यहाँ पे कितनी रिकॉग्नाइज की गई? सेवन एटी। दोनों के अंदर डिफरेंस क्यों है इतना? डिफरेंस इसलिए है क्योंकि हमारी गवर्नमेंट उस लैंग्वेज को रिकॉग्नाइज नहीं करती जो टेन थाउजेंड से कम जिसके स्पीकर हैं, तो ये पॉइंट हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी। जो टेन थाउजेंड से कम स्पीकर हैं उसको गवर्नमेंट हमारी रिकॉग्नाइज नहीं करती, इसीलिए जो बहुत ही कम लैंग्वेज है जिनको रिकॉग्नाइज किया गया। अब scheme for protection preservation of endanger language, ये स्कीम कौन सी है, ठीक है। अब ये स्कीम के अंदर हम जितनी भी अंडेंजर है ना, जो भी लैंग्वेज ऐसा लगता है भाई ये आने वाले टाइम में ख़त्म हो जाएंगे, उसको हम डॉक्यूमेंट करते हैं, मतलब उसको हम डॉक्यूमेंट के अंदर रखते हैं ताकि प्रिजर्व रखें उस लैंग्वेज को, ख़त्म ना हो जाए, ठीक है। उस लैंग्वेज को जो प्रिजर्वेशन के लिए ये एफर्ट करती है इसके अंदर प्रोटेक्ट करने के लिए, किसके अंदर है? By ministry of education. ये मॉनिटर कौन करता है इसको? Central institute of Indian language जो कर्नाटका के अंदर, ठीक है। यूजीसी भी इसके अंदर थोड़ी सी फाइनेंशियल असिस्टेंट प्रोवाइड करता है, ठीक है जी, ताकि कुछ ना कुछ जैसे सेंट्रल या स्टेट यूनिवर्सिटी के अंदर कोई ना कोई इसका सेंटर क्रिएट हो जाए।
उसके बाद monitor by Central Institute of Indian Language, ठीक है, सी सी I L. ये सी सी I L क्या है, सी I L <coughs> सॉरी ये वाला, ठीक है, ये 1969 के अंदर बना इंडियन लैंग्वेज के लिए, डेवलपमेंट के लिए, और ये किसके अंदर है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। बस ये वाला पॉइंट आपने याद रखना है, एजुकेशन से रिलेटेड है, ठीक है जी। So this is all for today. तो मोस्ट प्रोबेबली टुमारो हम कोविड जो 19 है उसके ऊपर सीरीज़ भी स्टार्ट करेंगे। वहाँ पे जैसे पार्ट वन है, ठीक है, उसके बाद पार्ट टू करेंगे, दो तीन दिन बाद धीरे धीरे जो भी अपडेशन आएगी हम उसी के अंदर कवर करेंगे, ताकि आपके एक जगह कंसाइज नोट्स बन जाएं इसके अंदर कोविड नाइन्टीन के अंदर। So this is all for today, thank you very much.